तो भाई आज की वीडियो थोड़ी खास होने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप सभी लोगों को जो है australia के माउंटेन पे बसा एक छोटा सा टाउन दिखाना चाहूँगा। और इस टाउन में आपको क्या-क्या खूबसूरत चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं और यहाँ पे घर मोहल्ले अपार्टमेंट वगैरह कैसे होते हैं, रोड वगैरह कैसे होते हैं, तो आज की वीडियो में ये सब कुछ मैं आप सभी लोगों को दिखाऊंगा। तो भाई आज की वीडियो आप लोग बिल्कुल आराम से सुकून से बैठकर देखिएगा, क्योंकि मैं आज आप लोगों को बहुत ही खूबसूरत पहाड़ों पे बसा हुआ australia का एक छोटा सा टाउन दिखाऊंगा। एक बार फिर से आप सभी लोगों का australia के छोटे से ब्लॉग में स्वागत है। तो भाई ये जो एरिया है ना जहाँ पे मैं रहता हूँ, इस एरिया को बोलते हैं मलोंगो वैली, जो कि australia की राजधानी canberra में ही पड़ता है। और ये मलोंगो वैली एक बहुत ही सुंदर एरिया है, जो कि बिल्कुल छोटे-छोटे माउंटेन पे ही बसा हुआ है। चारों तरफ आप लोग देख सकते हैं खूबसूरत ब्यूटीफुल माउंटेन और घर वगैरह देखने के लिए मिलते हैं। और इस मलोंगो वैली में आपको कई छोटे-छोटे तालाब भी देखने के लिए मिलते हैं, जैसे कि ये तालाब आप लोग देख सकते हैं। और बच्चों को खेलने कूदने के लिए प्लेग्राउंड वगैरह देखने के लिए मिलते हैं, जो कि मैं अभी थोड़ी देर में आपको दिखाऊंगा। australia की राजधानी जो है ना, एक तरह से मानिए माउंटेन के बीचों बीच ही स्थित है, जहाँ पे आप किधर भी ड्राइव करने के लिए जाएंगे आपको छोटे बड़े माउंटेन देखने के लिए मिल ही जाते हैं। तो चलिए अभी नीचे चलते हैं और अपनी कार को लेके थोड़ा इस पूरे एरिया का आप लोगों को टूर कराते हैं। और, और नीचे से जो है कि मेरा अपार्टमेंट कुछ इस तरह का देखने के लिए मिलता है। तो अभी अभी मैं अपार्टमेंट से बाहर निकला हूँ और यहाँ पे वॉकिंग करने के लिए जो है कि कुछ इस तरह का लंबा चौड़ा जो है कि पाथवे बना होता है और कार वगैरह के लिए रोड अलग होता है। यहाँ हर जगह ऐसा ही आपको देखने के लिए मिलता है। और देख लीजिए कुछ इस तरह का अपार्टमेंट वगैरह है और मेरा भी अपार्टमेंट है ये वाला। तो चलिए अभी थोड़ा तालाब की तरफ चलते हैं, वहाँ पे बहुत ही खूबसूरत एक बच्चों को खेलने कूदने के लिए प्ले ग्राउंड बनाया गया है, तो उसे भी दिखाते हैं और थोड़ा सा अपने इस पूरे मोहल्ले का आप लोगों को टूर कराते हैं, ताकि आप लोगों को आइडिया लगे कि australia के माउंटेन पे जो छोटे-छोटे टाउन वगैरह होते हैं वो कैसे होते हैं। तो भाई australia में कुछ इस तरह का साफ़ सुथरा एरिया देखने के लिए मिलता है और ये पाथवे बना होता है हर जगह वॉकिंग करने के लिए।
ये पूरा जो अपार्टमेंट एरिया है, तो यहाँ अंदर चल के हम आप लोगों को हल्का सा जो है कि दिखा देते हैं कि यहाँ पे अपार्टमेंट वगैरह, कॉलोनी वगैरह कैसा होता है। तो भाई कुछ इस तरह का जो कि यहाँ पे अपार्टमेंट वगैरह देखने के लिए मिलता है और हर जगह कार पार्किंग बना होता है। और ये जो बड़ा वाला शटर आप लोग देख रहे हैं ना, ये जो है कि कार पार्क करने के लिए गैराज होता है। अभी पाँच मिनट वॉकिंग करने के बाद जो है मैं इस प्लेग्राउंड के पास आ चुका हूँ और प्लेग्राउंड जो है कि बिल्कुल तालाब के साथ लगा हुआ है। और यहाँ पे ये फेंस लगाया गया है कि छोटे बच्चे वगैरह इस एरिया में ना आ पाएँ। और यहाँ पे ये कुर्सी वगैरह जो आप लोग देख रहे हैं ना, बेंच वगैरह देख रहे हैं ना, ये सारा जो है वीकेंड पे बहुत ही बिजी होता है, क्योंकि वीकेंड पे जो है ना लोग अपने बच्चों के साथ, फैमिली के साथ आते हैं यहाँ पे और यहाँ पे वो पिकनिक वगैरह का भी इंजॉय करते हैं। और ये एरिया जो है देख लीजिए बिल्कुल तालाब से लगा हुआ है और बहुत ही सुंदर एरिया है। और इस एरिया को बोलते हैं भाई मलोंगो वैली। मलोंगो वैली जो है ना australia की राजधानी का एक बहुत ही खूबसूरत एरिया है, क्योंकि यहाँ पे जो है ना थोड़ा सा आपको माउंटेन और विलेज वाला फील आता है। कुछ इस तरह का बेंच वगैरह लगा हुआ है यहाँ पे और ये सारा फैसिलिटी जो है ना बिल्कुल फ्री होता है पब्लिक के लिए, कोई भी आकर यूज कर सकता है। ये कितना लंबा चौड़ा ये प्लेग्राउंड है और इस एरिया में जो है ना स्विंग वगैरह बच्चों के लिए लगाया गया हुआ है। ये स्विंग जो है मेरे बेटे का फेवरेट है। ये जो है बच्चों को जंप करने के लिए बनाया गया है, पूरा जो है कि बच्चों को क्लाइंबिंग वगैरह करने के लिए ये पूरा एरिया बनाया गया है। ये वाला जो देख रहे हैं ना, ये जैसे कि बच्चे बीच में बैठ जाते हैं और पेरेंट इसको जो है स्पिन करते हैं। और ये प्ले ग्राउंड जो है ना भाई, इस एरिया का one of the most favourite play ground है, क्योंकि इसको थोड़ा अलग तरीके से बनाया गया है। बच्चे इसमें क्लाइंबिंग करते हुए जाते हैं और यहाँ से जो है कि स्लाइड करके यहाँ बाहर आते हैं। देख लीजिए कुछ इस तरह का बनाया गया है ये प्लेग्राउंड। तो यहाँ से बच्चों के लिए क्लाइंबिंग करने के लिए बनाया गया है और यहाँ से क्लाइंब करते हुए जो है ये बच्चे यहाँ स्लाइड करते हैं। दो तीन तरह का छोटा छोटा झूला है। तो इस वाले छोटे वाले पे जो है ना बच्चे बैठते हैं जो कि छोटे होते हैं, दो साल तीन साल के, और ये जो बड़ा वाला है इस पे उनके पेरेंट्स साथ में बैठ के स्विंग करते हैं। तो चलिए इस प्लेग्राउंड एरिया का मैंने आपको नज़ारा दिखा दिया, उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को पसंद आया हो। अब वॉकिंग करते हुए चलते हैं, थोड़ा इस एरिया का ब्यूटीफुल जो खूबसूरत घर होता है वो भी दिखाते हैं आप लोगों को। एरिया में कुछ ऐसे खूबसूरत जो है कि घर देखने के लिए मिलते हैं और घर घर में आपको जो है कि गैराज मिलता है। ये शटर वाला डोर जो देख रहे हैं ना, ये हर घर में आपको देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि ये जो है कि गैराज होता है जहाँ पे वो अपनी कार को पार्किंग करते हैं। और ये गैराज जो होता है ना आपको हर घर में देखने के लिए मिलता है, क्योंकि यहाँ australia में अगर गैराज नहीं होगा ना घर में, तो उस घर को खरीदना या बेचना बहुत ही मुश्किल होता है। और हमारे पीछे आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह के खूबसूरत घर देखने के लिए मिलते हैं हमारे मोहल्ले में। और थोड़ा देर इधर भी वॉक करके मैं आप लोगों को इस खूबसूरत एरिया का नज़ारा दिखा देता हूँ। इस एरिया में रोड की जो चौड़ाई है ना, काफ़ी ज़्यादा है। ये मेन रोड नहीं है, ये लिंक रोड है। और australia में आपको हर जगह रोड एकदम नंबर वन मिलता है, चाहे वो लिंक रोड हो चाहे वो हाईवे हो। और यहाँ पे देख सकते हैं रोड के दोनों साइड में जो कि आपको खूबसूरत घर वगैरह देखने के लिए मिल रहे हैं। और आज का वेदर भी बहुत ही ज़बरदस्त है। कुछ इस तरह का घर वगैरह रोड वगैरह देखने के लिए मिलता है मेरे मोहल्ले में। और यहाँ पे भी अभी मैंने कार को पार्क किया है। यहाँ बस वगैरह कुछ इस तरह की चलती है, ग्रीन कलर की। ये देखो, ये बिल्कुल छोटा सा बस स्टॉप है। यहाँ पे बस एक बेंच लगा हुआ है बैठने के लिए और यहाँ पे जो है कि बस का नंबर लिखा होता है। तो चलिए अभी थोड़ा सा जो है कि आगे की तरफ चलते हैं, थोड़ा इस एरिया का ड्रोन से भी आपको फुटेज दिखाते हैं। और ये सामने मैकडोनल्ड की बिल्डिंग हो गई, ये फ्यूल स्टेशन हो गया और सामने अपोटो हो गया। और मैं इस प्लेस पे स्पेशली इसलिए आया हूँ ना कि ये प्लेस थोड़ा ऊंचाई पे है और इस प्लेस से जो है ना मेरे मोहल्ले का जो नज़ारा है ना बहुत ही ज़बरदस्त देखने के लिए मिलता है। आप लोग देखो, ये पूरा जो देख रहे हैं ना आप हमारे पीछे, ये पूरा जो है कि मलोंगो एरिया है, जहाँ पे आप लोगों को छोटे बड़े माउंटेन्स वगैरह देखने के लिए मिलते हैं। और ये मलोंगो वैली जो है ना चारों तरफ ब्यूटीफुल माउंटेन से घिरी पड़ी हुई है और वेदर स्काई वगैरह देखकर भाई इतना सुंदर लगता है ना कि मज़ा आ जाता है। तो चलिए अब दूसरे व्यू पॉइंट पे चलते हैं जो कि इससे भी ज़्यादा खूबसूरत है और वहाँ का भी नज़ारा दिखाएंगे। और australia में भाई देख लो, रोड वगैरह कुछ ऐसा होता है, क्रॉसिंग वगैरह कुछ ऐसा होता है। मैं आप लोगों को हर एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। ये चारों तरफ का नज़ारा भी आप लोग देख लो इस क्रॉसिंग से। हमारे पीछे से जो कार वगैरह आ रही हैं देखने में बड़ा ही सुंदर लग रहा है, क्योंकि ये माउंटेन के निचले हिस्से से इधर की तरफ आ रही हैं। देखो, तो भाई 10 मिनट ड्राइविंग करने के बाद मैं अपने एरिया के सबसे खूबसूरत पॉइंट पे आ चुका हूँ और यहाँ पे भी जो है कि एक बहुत ही ज़बरदस्त बच्चों के लिए प्लेग्राउंड बनाया गया है, जो कि आप हमारे ठीक पीछे देख सकते हैं। अभी थोड़ी देर में मैं ऊपर भी लेकर चलूँगा, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ से ये जो अपार्टमेंट वगैरह है हमारे पीछे, इन सब का नज़ारा दिखाना चाहूँगा। तो देख लीजिए कुछ इस तरह का अपार्टमेंट वगैरह हमारे इस मोहल्ले में देखने के लिए मिलता है। और ये एरिया जो है ना बहुत दूर तक फैला हुआ है और चारों तरफ माउंटेन से घिरे होने के कारण जो है अंदाज़ा नहीं लग पाता है कि कितना बड़ा ये एरिया है। और यहाँ पे देखिए इस माउंटेन के रूफ तक जाने के लिए कुछ इस तरह का सीढ़ी वगैरह बनाया गया है और बहुत ही छोटे-छोटे साइज का ये सीढ़ी बनाया गया है। तो फाइनली वॉकिंग करते हुए मैं बिल्कुल रूफ तक आ चुका हूँ और यहाँ से नज़ारा देखिए। australia के किसी भी खूबसूरत एरिया में आप चले जाइए, आपको बच्चों को खेलने कूदने के लिए तरह-तरह का प्लेग्राउंड देखने के लिए मिलता है, जो कि बिल्कुल फ्री होता है और वहाँ पे कोई भी बच्चा जाके अपना खेल कूद कर सकता है अपने पेरेंट्स के साथ। हमारे एरिया में जो प्लेग्राउंड है उससे थोड़ा अलग है, कुछ इस तरह का स्लाइड वगैरह बना होता है। तो यहाँ पे भाई कुछ इस तरह का स्लाइड वगैरह बना, क्योंकि यहाँ की गवर्नमेंट जो होती है ना, बच्चों के लिए हर एरिया में प्लेग्राउंड बना के रखती है और ये 100% फ्री होता है। भाई इस प्ले ग्राउंड की सबसे ख़ास चीज़ ये मुझे लगी ना कि यहाँ पे जो है ना जिम करने के लिए बहुत सारा इक्विपमेंट लगाया गया है जो कि बिल्कुल फ्री है। ये देखो, जैसे कि ये सारा कुछ जिम में देखने के लिए मिलता है, लेकिन इस प्लेग्राउंड में ये सारा कुछ जो है कि बिल्कुल फ्री है और कोई भी यहाँ पर आकर एक्सरसाइज कर सकता है। जैसा कि आप हमारे पीछे देख सकते हैं, ये जनाब जो है कि अपना एक्सरसाइज वगैरह कर रहे हैं और मैं पूरा आपको इधर वॉक करके दिखा देता हूँ कि ये प्लेग्राउंड में जो जिम वाला सिस्टम है ये कैसा है। यहाँ पे सब कुछ जो है कि टोटली फ्री है। इस वाले भी प्लेग्राउंड में आप लोग देख सकते हो बेंच वगैरह लगाया गया है, जहाँ पे लोग वीकेंड वगैरह पर आकर अपने फैमिली के साथ जो है पिकनिक वगैरह का भी इंजॉय करते हैं। ये वाला जो प्लेग्राउंड है ना थोड़ा सा हार्ड भी है, क्योंकि यहाँ पे रस्सी की मदद से बच्चों को यहाँ से क्लाइंबिंग करते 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 जो है इस ऊपर वाले स्लाइड से यहाँ तक आना होता है। और मेरा बेटा थोड़ा छोटा है और यहाँ से ये व्यू देखो भाई, लिटरली यहाँ से आप जो है कि मेरा अपार्टमेंट भी देख सकते हो। और यहाँ पे बैठने के लिए ये देखो रेड कलर का बहुत ही सुंदर सा जो है कि बेंच लगाया गया है। जैसे कि जो लोग अपने बच्चों को लेकर आते हैं वो लोग यहाँ पे बैठ के रेस्ट भी कर सकते हैं और साथ में अपने बच्चों को देख भी सकते हैं कि कहीं बच्चा कहीं गिरे पड़े ना। तो देख लीजिए भाई, कुछ इस तरह का आज का वीडियो था। उम्मीद करेंगे कि आज की वीडियो आप सभी लोगों को पसंद आई हो, क्योंकि इस तरह की वीडियो यूट्यूब पे बहुत ही कम देखने के लिए मिलती है, इसलिए मैंने स्पेशली इस वीडियो को बनाया। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, एक छोटा सा कमेंट और सब्सक्राइब कर सकते हैं आप। हमें थोड़ा सा सपोर्ट आपके भाई को मिलेगा। तो चलिए इसी खूबसूरत नज़ारे के साथ आज की इस वीडियो को ख़त्म करते हैं और मिलते हैं एक नए ब्लॉग में। तब तक के लिए भाई हर हर महादेव।